Ted Bundy की यह कहानी केवल एक अपराध की नहीं, बल्कि इंसान के भीतर छुपे उस शैतान की है, जो दिखने में तो आकर्षक और सामान्य लगता है, लेकिन असल में वह एक भयानक अपराधी होता है। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हमें लोगों के बाहरी दिखावे से ज्यादा उनके आंतरिक मनोविज्ञान को समझने की कोशिश करनी चाहिए। Ted Bundy ने जिस तरह से निर्दोष महिलाओं की जिंदगी बर्बाद की, वह एक भयावह चेतावनी के रूप में हमारे सामने है। दिनांक 24 नवंबर 1946, स्थान Burlington, Vermont, America. Ted Bundy का जन्म वर्मोंट के बर्लिंगटन में हुआ। उसका असली नाम थियोडोर रॉबर्ट काउवेल था। वह एक ऐसे परिवार में पैदा हुआ जहां उसे उसके नाना नानी ने पाला, लेकिन उसे बताया गया कि उसकी मां ही उसकी बहन है। इस झूठ ने टेड के मन में एक अजीब सी बेचैनी और क्रोध पैदा कर दिया, जो उसके जीवन में आगे चलकर खतरनाक रूप से प्रकट हुआ। टेड एक होशियार और आकर्षक व्यक्ति था, लेकिन उसके भीतर एक शैतान छिपा था, जिसने अमेरिका के विभिन्न हिस्सों में दर्जनों महिलाओं का जीवन छीन लिया। समय 1970 का दशक। स्थान सिएटल, वॉशिंगटन। टेड ने अपनी पढ़ाई पूरी की और लॉ स्कूल में दाखिला लिया, लेकिन उसके जीवन में एक छिपा हुआ पहलू था जो बेहद खतरनाक था। 4 जनवरी 1974 की रात थी। सिएटल के यूनिवर्सिटी डिस्ट्रिक्ट में लिंडा एन हीली नामक एक 21 वर्षीय महिला अपने कमरे में सो रही थी। Ted Bundy, जो अक्सर खुद को घायल या बीमार दिखाने का नाटक करता था, ने लिंडा को अपनी कार में खींच लिया और उसे एक सुनसान जगह पर ले जाकर उसकी हत्या कर दी। यह Ted Bundy के घिनौने अपराधों की शुरुआत थी, जिसने सिएटल को दहला कर रख दिया। Ted Bundy का अपराधी मन अब और भी खतरनाक हो चुका था। अगले चार वर्षों में उसने वॉशिंगटन, ओरेगन, कैलिफोर्निया, कोलोराडो और फ्लोरिडा में कई महिलाओं का अपहरण किया, उनके साथ दुष्कर्म किया और फिर उनकी हत्या कर दी। वह अपनी वॉक्सवैगन बीटल कार में घूमता और युवा महिलाओं को मदद का झांसा देकर उन्हें अपने साथ ले जाता। इस दौरान टेड के अपराधों की गिनती बढ़ती गई और पुलिस को उसकी पहचान और पकड़ने में मुश्किलें आने लगीं। अगस्त 1975 में Ted Bundy को पहली बार गिरफ्तार किया गया था, जब वह सॉल्ट लेक सिटी में पुलिस के संदेह में आ गया। उसकी कार में हथकड़ी, रस्सी और खतरनाक उपकरण पाए गए। हालांकि सबूतों की कमी के कारण उसे जमानत मिल गई, लेकिन पुलिस की नजर उस पर बनी रही। फिर आया 23 जून 1977 का दिन, जब Ted Bundy को दूसरी बार गिरफ्तार किया गया और कोलोराडो में कोर्ट में पेश किया गया। लेकिन टेड की शातिर चालें यहीं नहीं रुकीं। उसने खुद को अपनी जेल से भागने की योजना बनाई और कोर्ट की सुनवाई के दौरान लाइब्रेरी की खिड़की से छलांग लगाकर पहाड़ों में भाग निकला। इस बार वह कई हफ्तों तक पुलिस को चकमा देने में सफल रहा।
आखिरकार उसे पकड़ लिया गया और फ्लोरिडा ले जाया गया, लेकिन उसकी योजनाएं यहीं खत्म नहीं हुईं। 15 जनवरी 1978 की काली रात को Ted Bundy ने तल्लाहसी में दो युवा छात्राओं लीजा लेवी और मार्गरेट बॉमोन की हत्या कर दी। उसने फ्लोरिडा स्टेट यूनिवर्सिटी के ची ओमेगा सोरोरिटी हाउस में घुसकर चार महिलाओं पर हमला किया। इनमें से दो की मौत हो गई, जबकि दो अन्य गंभीर रूप से घायल हो गईं। यह Ted Bundy के सबसे भयानक अपराधों में से एक था, जिसने पूरे अमेरिका को झकझोर कर रख दिया। आखिरकार 15 फरवरी 1978 को पेंसाकोला, फ्लोरिडा में Ted Bundy को एक पुलिस अधिकारी ने पकड़ लिया। जब उसे गिरफ्तार किया गया तो वह नकली आईडी लेकर घूम रहा था। उसके अपराधों का अंत अब करीब था। 24 जनवरी उन्नीस को Ted Bundy को फ्लोरिडा की रैल्फ फोर्ब्स स्टेट जेल में इलेक्ट्रिक चेयर के जरिए मौत की सजा दी गई। उसकी मृत्यु के बाद लोगों ने राहत की सांस ली, लेकिन उसकी क्रूरता की कहानियां आज भी लोगों के दिलों में डर पैदा करती हैं। कभी-कभी सबसे खतरनाक राक्षस वही होते हैं जो हमारे समाज में छिपे होते हैं, जो देखने में सामान्य लगते हैं, लेकिन उनके भीतर एक अंधेरा छिपा होता है जिसे पहचानना आसान नहीं होता।